हेलो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं कच्चे आम की चटनी। तो पैन को गरम करके उसमें डाल देंगे थोड़ा सा ऑयल। हमने रिफाइंड ऑयल डाला है, आप जो कुकिंग ऑयल खाते हो वो डालें। और डाल देंगे उसमें एक चम्मच जीरा और वन फोर्थ चम्मच डालेंगे मेथी दाना। थोड़ा सा फैला लेते हैं इस तरह से। और उसके बाद हम डाल देंगे एक चम्मच उड़द का दाल और एक चम्मच चने की दाल बड़े चम्मच से। और उसके बाद डाल देंगे चार सूखी लाल मिर्च, आप अपने हिसाब से दो भी डाल सकते हैं जैसा तीखा खाना पसंद करते हो। और पाँच छः लहसुन की कलियाँ डाल करके इसे अच्छी तरह से मिलाते हुए लो फ्लेम पर, हमें फ्लेम को लो रखना है, हाई फ्लेम पर नहीं भूनना है। हमें दाल को अच्छी तरह से तड़के के संग इस तरह से भून लेना है। देखिए एकदम लाल करके भूनना है। लाल हो गया है तब इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच, हम डालेंगे हल्दी का पाउडर डाल देते हैं। और उसके बाद डाल देंगे आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। ये काश्मीरी लाल मिर्च है, तीखा नहीं होता है, कलर के लिए हमने डाला है। डाल करके लो फ्लेम पर इसे हम थोड़ा इस तरह से चलाते हुए भून लेंगे। इसके बाद हम करी पत्ता ऐड कर देंगे। ये सॉफ्ट वाला करी पत्ता है इसलिए डंठल के सहित हमने डाल दिया है। और फ्लेम को हमने लो रखा है एकदम। देखिए भुना गया है तो फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे और इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। अब दो आम लिया है हमने, ये कच्चे आम है, अभी मार्केट में बहुत अवेलेबल है। तो इसे छील करके हम पीसेस में कट कर लेंगे पतला पतला। देखिए इस तरह से हमने कट कर लिया है। और इसके बाद एक मिक्सी जार लेते हैं और उसमें हम सभी आम के पीसेस को डाल देंगे। देखिए इस तरह से डाल देते हैं। और उसके बाद डालेंगे हम एक चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। और ये मसाला ठंडा हो चुका है तो ये सभी दाल, तड़का, लहसुन, मिर्च, कड़ी पत्ता सभी को हम आम में डाल देंगे। देखिए इस तरह से डाल देते हैं, एकदम सभी को निकाल करके डाल देंगे। देखिए अच्छी तरह से ये भुना गया है। फ्रेंड्स इस तरह से एक बार आप आम की चटनी ज़रूर बनाइएगा। और उसके बाद डाल देंगे हम दो चम्मच के करीब पानी। ऐसे भी पीस जाएगा लेकिन थोड़ा पानी डाल देंगे तो अच्छी तरह से ये पीस जाता है। और इसे पीस लेते हैं पहले, तो पिसा गया है। देखिए इस तरह से एकदम अच्छी तरह से ये पीस गया है। एक प्लेट में हम इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे। ट्रांसफ़र कर लेते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स इसमें हम लगाएंगे राई और सरसों तेल से तड़का। ये बहुत ही टेस्ट को इन्हेंस कर देता है इस चटनी को। तो ये तड़का लगाना न भूलिए, तड़का ज़रूर लगाए। तो ये हमारा कच्चे आम की चटनी बन करके रेडी है। इसे पूरी, पराठा, रोटी, चावल किसी भी किसी चीज़ के संग सर्व करें फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी लगता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ।